Hello friends, Circle of Education welcomes you. History of Englishliterature की सीरीज़ में हम नियो क्लासिकल एज कर रहे हैं, जिसके अंदर हमारे तीन पीरियड्स आते हैं, restoration age, Augustan age and the age of sensibility. तो लास्ट वीडियो में हमने रेस्टोरेशन एज बहुत अच्छे से कवर कर लिया था। आज की इस वीडियो में हम Augustan Age करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो Augustan Age जो है इसकी ड्यूरेशन 1700 से 1745 तक रही है। इसको Age of Alexander pope भी बोला जाता है और इसको एज ऑफ रीज़न भी बोला जाता है। आइए हम जानते हैं इस एज को Augustan Age क्यों बोला जाता है, क्योंकि उस वक्त कोई एम्परर तो थे नहीं Augustan. So this age is called Augustan Age because the writers of this age, this age means 1700 to 1745. So writers of this age were imitating classical writers. मतलब ये है कि इस वक्त के जो राइटर्स थे ना, वो इमिटिएट करने लगे थे इटली के राइटर्स को, और वो राइटर्स जो थे वो उस वक्त अंडर जो है वो अगस्टस के अंडर आता था, एम्परर अगस्टस थे, जिसका duration seven, uh, twenty seven B C से फोर्टीन ए डी तक रहा था। बेसिकली मैं थोड़ा सिंपल करके बताती हूँ कि अगस्टस एम्परर थे इटली में ट्वेंटी सेवन बी सी से फोर्टीन ए डी तक। तो उस वक्त जो भी राइटर्स थे ना, उनको जो है हमारे अब के राइटर्स यानी 1700 वाले, सेवनटीन सेंचुरी वाले, वो फॉलो करने लगे थे, इमिटेट करने लगे थे। फॉर एग्जाम्पल हम वर्जिल, होरेस एंड ओविड का एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो इनको जो है इमिटेट करने लगे थे, ट्रांसलेट करने लगे थे इनके वर्क को, इसीलिए इस एज को Augustan Age बोला जाता है। और रही बात इसको एज ऑफ पोप क्यों बोला जाता है, क्योंकि पोप जो है इनके जो वर्क थे इस वक्त बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट थे और इनके वर्क से ही जो है हमें उस वक्त के पॉलिटिकल सिचुएशंस क्या चल रही थी, सोसाइटी कैसी थी, ये सब हमें पता चलता है। तो हम कह सकते हैं कि पोप का जो वर्क था और पोप जो है इन्होंने रिप्रेजेंट किया है Augustan Age को अपने वर्क से through. He was best known poet of the time. तो मेरी हर वीडियो की तरह लिटरेचर पे जाने से पहले मैं आपको पॉलिटिकल जो भी स्ट्रक्चर चल रहा होता है, बैकग्राउंड चल रहा होता है, वो समझाने की पूरी कोशिश करती हूँ। तो आइए इस वीडियो में भी हम पहले पॉलिटिकल बैकग्राउंड क्या चल रहा था उस वक्त का ये समझते हैं। तो जो जेम्स सेकंड तक का तो सबको याद ही होगा। जेम्स सेकंड जो होते हैं ब्रदर होते हैं चार्ल्स सेकंड के, ठीक है। फिर ग्लोरियस रिवोल्यूशन होता है, क्योंकि ये जेम्स जो है वो कैथोलिक होते हैं, तो ग्लोरियस रिवोल्यूशन होता है 1688 में लोगों के द्वारा इनको जो है शासन से हटाने के लिए। तो ये जो है ये भाग जाते हैं, उसको ग्लोरियस रिवोल्यूशन बोला जाता है। तो जेम्स सेकंड ही जो होते हैं वो लास्ट रोमन कैथोलिक मोनार्क होते हैं। ये मैंने साइड में भी लिख रखा है, एक बार आप पढ़ लेना। इसमें मैंने ये लिखा है कि जब ये ग्लोरियस रिवोल्यूशन होता है और जेम्स सेकंड जो है वो भाग जाते हैं, तो उसी वक्त एक्ट ऑफ सेटलमेंट भी आता है 1701 में। इसमें यह होता है कि कोई भी रोमन कैथोलिक जो है वो अब किंग नहीं बन पाएगा इंग्लैंड का। यहाँ पे इंग्लैंड बोलने का मतलब यह है कि इंग्लैंड, स्कॉटलैंड एंड आयरलैंड, क्योंकि तीनों में एक साथ रूल चल रहा होता है। तो कोई भी कैथोलिक जो है अब किंग नहीं बन पाएगा इनका, और ना ही वो किसी कैथोलिक से शादी कर सकता है। ये एक्ट ऑफ सेटलमेंट जो है वो 1701 में आया था।
तो जेम्स सेकंड तक तो हम सबने पढ़ा ही था लास्ट वीडियो में, और मैरी और हर हस्बैंड का भी हमने पढ़ा था कि इसके बाद मैरी जो होती है डॉटर होती है जेम्स सेकंड की, और उनके हस्बैंड विलियम ऑफ ऑरेंज ये रूल करते हैं इंग्लैंड में 1649 में, सॉरी it's 94 Mary जो है उनकी डेथ हो जाती है और ये चाइल्डलेस इनकी डेथ होती है, और 1702 में जो है विलियम की डेथ हो जाती है। तो क्योंकि ये कपल चाइल्डलेस होता है तो इनके बाद जो रूल करती हैं वो एनी करती हैं। एनी कौन होती है? एनी जो होती है सेकंड डॉटर होती हैं जेम्स की। ये जो है क्वीन बनती है इंग्लैंड की और इनका ड्यूरेशन रहता है 1702 से 1714। हालांकि ये इनकी ये सेवन, सेवनटीन टाइम्स ये प्रेग्नेंट होती हैं, लेकिन इसके बावजूद ये चाइल्डलेस ही इनकी भी डेथ हो जाती है। और एनी के बाद जो है हमको जॉर्ज वन का रूल देखने को मिलता है। जॉर्ज वन जो है कज़न होते हैं एनी के, ये बनते हैं इंग्लैंड के किंग और 1727 तक ये रूल करते हैं। और फिर इनके बाद इन्हीं के सन जो है जॉर्ज सेकंड आते हैं और वो इंग्लैंड के किंग बनते हैं और 1727 से 1760 तक इनका रूल देखने को हमें इंग्लैंड में मिलता है। तो फ्रेंड्स ये तो अब तक तो था हमारा पॉलिटिकल बैकग्राउंड। अब जो है हम इस एज का लिटरेचर देखते हैं। लिटरेचर के पॉइंट ऑफ व्यू से Augustan Age कितना फ्रूटफुल रहा था। तो इस एज में हमें रिवाइवल ऑफ लैटिन लैंग्वेजेस देखने को मिलती है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमने पहले भी डिस्कस किया कि जो राइटर्स होते हैं वो इमिटेट करने लगते हैं क्लासिकल राइटर्स को, लाइक ओविड, ओरेस, ठीक है। तो इन सबको जब ये इमिटेट करने लगते हैं, ट्रांसलेट करने लगते हैं, तो जो लोग, लोग जो होते हैं उनका जो डेडिकेशन है वो ओरिजिनल वर्क की तरफ थोड़ा सा वो झुकते हैं और इसलिए जो है वो लैटिन लैंग्वेज का एक तरीके से रिवाइवल देखने को मिलता है। और इस एज का जो प्रोमिनेंट फीचर है फॉर्म ऑफ पोइट्री में वो है सेटायर। सेटायर इस वक्त बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट था, बहुत ज़्यादा फेमस था। हमें ग्रेवयार्ड स्कूल ऑफ पोएट्स भी देखने को मिलते हैं इसी एज में। ग्रेवयार्ड स्कूल ऑफ पोएट्स क्या होता है मैं बता देती हूँ कि ऐसे पोएट्स जो एक पर्टिकुलर, फ्रेंड्स देखो जब भी स्कूल वर्ड आता है ना उसका मतलब ये माना जाता है कि किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को, बिलीफ को, लर्निंग को, थॉट को, आइडियाज़ को फॉलो करने वाले लोग, ठीक है, जब एक साथ किसी एक चीज़ को फॉलो किया जाता है, कुछ पर्टिकुलर लोग जो है फॉलो करने लगते हैं, उसको स्कूल बोल दिया जाता है। जैसे school of graveyard school of poets हो गया, क्लासिकल स्कूल ऑफ पोएट हो गया, तो इसका मतलब ये होता है। तो ग्रेवयार्ड स्कूल ऑफ पोएट्स क्या थे? अ ग्रुप ऑफ पोएट, ठीक है, ये पोएट्स का ग्रुप था। और इस ग्रुप के जो पोएट्स थे ना वो ज़्यादातर किस फॉर्म की पोएट्स, पोएट्री लिखते थे? एलिजी। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है ग्रेवयार्ड यानी कब्र।
तो इस वक्त के जो राइटर्स थे, इस ग्रुप के पर्टिकुलर जो राइटर्स थे, वो एलिजी लिखते थे। एलिजी क्या होती है कि किसी की डेथ के बाद जब हम मॉर्निंग में कुछ लिखते हैं, शोक में कुछ लिखते हैं, उसको एलिजी बोला जाता है। तो इनकी राइटिंग्स में ही हमें डेथ, डिस्ट्रक्शन, मेलनकली, एलिजी यही सब हमें देखने को मिलता था, इसलिए इसका नाम ग्रेवयार्ड स्कूल ऑफ पोएट्स दिया गया था। इसके अंदर कौन से कौन से पोएट्स थे हम ये देख लेते हैं। रॉबर्ट बर्टन्स का ये वर्क जो था द एनाटॉमी ऑफ मेलनकली, इसी का पार्ट माना जाएगा। थॉमस ग्रे, इनका जो है बहुत फेमस वर्क था ये the elegy written in a country churchyard, ये इनका जो है बहुत फेमस हुआ था ये वर्क और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। नेक्स्ट है एडवर्ड यंग्स, इनका नाइट्स थॉट इंपॉर्टेंट पोएम है और ये इसी का हिस्सा है। और नेक्स्ट है रॉबर्ट ब्लेस, इनका द ग्रेव पोएम जो है वो ग्रेवयार्ड स्कूल ऑफ पोएट्री के अंदर आती है। इसी एज में हमें the classical school of poetry देखने को मिलेगी और इसको जो है करेक्टराइज करेक्टराइज किया है हडसन ने पांच तरीकों से। कैसे किया है आइए देखते हैं। तो क्लासिकल स्कूल ऑफ पोएट्री मतलब पोएट्री ऐसी जो किसी पर्टिकुलर चीज़ को जो राइटर्स लिखते वक्त फॉलो करें। तो इस वक्त की जो पोएट्री होती थी उसको हडसन ने बोला है कि द प्रोडक्ट ऑफ इंटेलिजेंस, कि वो जो पोएट्री होती थी उस वो एक प्रोडक्ट ऑफ इंटेलिजेंस है, मतलब ये नॉर्मल कॉमन लोगों के लिए नहीं है। जैसा कि वर्ड्सवर्थ ने अपने लिरिकल बैलेड में बोला था कि पोएट्री की लैंग्वेज बहुत सिंपल होनी चाहिए, सब लोगों के लिए होनी चाहिए, कॉमन होनी चाहिए, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। इसमें जो है पोएट्री जो थी वो नॉर्मल कॉमन लोगों के लिए नहीं थी, इसमें full of argument, criticism, politics देखने को मिलेगा, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज देखने को मिलेगी। और ये सिर्फ वेल एजुकेटेड लोगों के लिए था, या हम कह सकते हैं उन लोगों के लिए था जो उस वक्त जो भी चीज़ें हो रही थी सोशली वो उनसे पूरे तरीके से अवेयर थे। सेकंड करेक्टरिस्टिक्स इसका क्या है, टाउन पोएट्री, ठीक है, ये टाउन पीपल के लिए लिखी जाती थी, शहरों के लोगों के लिए। ये हम्बल एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ को निगलेक्ट करती थी और नेचर के लिए इसमें कोई स्पेस नहीं था। थर्ड एस्पेक्ट क्या है इसका, लव ऑफ सुपरफिशियल पॉलिश। ये कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज यूज़ करते थे, बहुत ज़्यादा जो है वो सुपरफिशियल लगता था। क्लोज्ड कपलेट इस वक्त बहुत ज़्यादा कॉमन था, बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट था। क्लोज्ड कपलेट में क्या होता है ना, लैंग्वेज जो होती है बहुत इनफ्लेक्सिबल होती है, ठीक है, हम अपने अकॉर्डिंग नहीं लिख सकते, हमें कुछ पर्टिकुलर रूल्स फॉलो करने होते हैं, तो ये बहुत नैरो हो जाती है। एंड फिफ्थ इसके एलिमेंट था wanting in all romantic elements. तो इस वक्त के जो पोएट्स हैं, राइटर्स थे, वो एक स्पेसिफिक या फिर हम कह सकते हैं they were writing for a civilized urban group. Limited audience हो गई, सब्जेक्ट इनका बहुत ही लिमिटेड था, सब्जेक्ट मैटर जो है वो सिर्फ उन्हीं लोगों तक निर्भर था। क्योंकि इसी एज में या फिर इससे पहले वाली एज में ही हमने पढ़ा था कि कॉफ़ी हाउस कल्चर शुरू हो गया था, वहाँ पर जो है पॉलिटिकल डिस्कशन हो सकते थे, जर्नल्स का भी हमें थोड़ा बहुत देखने को मिलने लगा था। तो ये सब जब चीज़ें आ रही थी तो यही जो है लिटरेचर को भी कहीं ना कहीं तरीके से, किसी ना किसी तरीके से इन्फ्लुएंस कर रहा था। आइए अब हम इस एज के जो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑथर्स हैं, राइटर्स हैं या पोएट्स हैं, हम उनको देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम अलेक्जेंडर पोप की ही बात करेंगे, क्योंकि इस एज को ही पोप के नाम से, एज ऑफ पोप के नाम से ही जाना जाता है। इनका लाइफ ड्यूरेशन जो है वो 1668 से 1744 रहा है। ये बहुत प्रोमिनेंट पोएट हैं Augustan Age के और ये बेस्ट नोन इनको मतलब माना जाता है सटेरिकल वर्सेस लिखने के लिए। So he is best known for his satirical verses, heroic couplets and translation of Homer's Iliad. इन्होंने बहुत सारा ट्रांसलेशन भी किया था। एक चीज़ और अगर बताई जाए तो ये जो अलेक्जेंडर पोप होते हैं ये एक रोमन कैथोलिक फैमिली से होते हैं। तो उस वक्त जो है कैथोलिक लोगों की जो सिचुएशन थी वो बहुत ही वर्स्ट चल रही थी। इनको इक्वल बिल्कुल भी ट्रीट नहीं किया जाता था, इनको लुक डाउन करके देखा जाता था, सस्पिशन की नज़रों से देखा जाता था। So they could not sit in the parliament और they could not hold any office. और पोप को जो है ना कॉन्स्टेंटली क्रिटिसाइज़ किया जाता था, अटैक किया जाता था मीडिया के थ्रू। इसी वजह और इसी वजह से इनके जो है कंटेम्प्रेरीज के साथ भी इनके रिलेशंस जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं थे। तो इन्होंने जो इनकी अर्ली एजुकेशन तो इनके घर में ही हुई थी, लेकिन बाहर जो, जो हायर एजुकेशन हुई इनकी हम कह सकते हैं इन्होंने खुद से सीखा। So he educated himself by reading Horace, Juvenal, Homer, Virgil, Chaucer, Shakespeare, Dryden, इन सब के थ्रू इन्होंने खुद से चीज़ें सीखी। पोप ने ही जो है वो स्क्रिबल, स्क्रिबलर्स क्लब जो है इन्होंने ही इन्वेंट किया था, जो कि 1713 में था। और इसमें जो है इनके फ्रेंड्स ही थे, वो मेंबर थे। कौन-कौन से थे? John Gay, Jonathan Swift, Thomas Parnell and John Arbuthnot. Alexander Pope के वर्क्स की बात करें तो इनका पहला आया था एसे ऑन क्रिटिसिज्म 1711 में। हमको इस वर्क से कंफ्यूज नहीं होना है। एसे इन क्रिटिसिज्म जो है वो मैथ्यू आर्नोल्ड ने लिखा था, लेकिन एसे ऑन क्रिटिसिज्म जो है जो कि 3 पार्ट्स में आया था 1711 में, ये हम जो है पोप ने लिखा था। इनका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क जो है वो the rape of lock माना जाता है, जो कि 1712 और 1714 में आया था। ये एक मॉक हीरोइक नैरेटिव पोएम है जो कि एक एक्चुअल मतलब रियल इंसिडेंट पे बेस्ड है। So based on actual incident recounted by Pope's friend John Caryl and Arabella Fermor. तो ये पोप के ही रियल फ्रेंड्स होते हैं और ये एक्चुअल इंसिडेंट पे ये स्टोरी, ये नॉवल जो है बेस्ड है। इनके अदर वर्क्स की बात करें तो इमिटेशंस ऑफ होरेस 1733 में आया था, Peribatos the art of sinking into poetry, the winds of forest 1713, विंडसर फॉरेस्ट में इन्होंने डिस्क्राइब करा है अपना कंट्री साइड, ठीक है, अपने हाउस के अराउंड जो इनका कंट्री साइड था उसको इन्होंने डिस्क्राइब किया है। अदर वर्क की बात करें तो एसे ऑन मैन है, the epistle to doctor Archibald है, डंसियाड एंड मोरल एसेज है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राइटर हैं हमारे रेस्टोरेशन एज के ही, Augustan Age हम के, के अंडर आते हैं जो, वो है जोनाथन स्विफ्ट, जिनका ड्यूरेशन 1667 से 1745 रहा है। ये आयरिश राइटर थे, ठीक है, ये एक सेटेरिस्ट, पोएट, एसेइस्ट थे और इनके डिफरेंट पेन नेम्स देखने को मिलते हैं कि इन्होंने डिफरेंट पेन नेम्स यूज़ किए हैं अपनी राइटिंग्स में, जो कि आप देख सकते हैं, मैंने लिख रखे हैं नोट्स में। और स्विफ्ट जो है he is best known for using satire, ठीक है, किस तरीके के सेटायर ये यूज़ करते थे, होरेशियन एंड जुवेनेलियन, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है ये देखते हैं हम। होरेशियन सेटायर क्या होता है? होरेशियन सेटायर जो है इसका नाम रखा गया है, रोमन सेटरिस्ट थे होरेस, ठीक है, इनके बाद इनका ना, इसका नाम रखा गया। होरेशियन सेटायर में क्या होता है कि जो सोशल वाइस होती हैं, ठीक है, उनको हम क्रिटिसाइज़ करते हैं, तो उस वक्त जब हम लैंग्वेज यूज़ करते हैं वो बहुत ही माइल्ड होती है, बहुत लाइट होती है, ह्यूमर के साथ हम डील करते हैं जो सोसाइटी में जो भी चीज़ें होती हैं रॉन्गफुल। लेकिन जुवेनाइल सेटायर में क्या होता है, पहले तो ये बता दें ये जुवेनिल के नाम पे रखा गया है, जो भी एक रोमन सेटरिस्ट थे। इसमें सोशल इविल को जो है हम जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं वो बहुत ज़्यादा सेवेज होती है, बहुत ज़्यादा हार्श होती है। जोनाथन स्विफ्ट के इंपॉर्टेंट वर्क्स की बात करें, अ टेल ऑफ टब इनका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, 1704 में आया था। फिर है गुलिवर्स ट्रैवल, ये भी इनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क है, 1726 में आया था। The battle of the books 1704 में आया था। The ड्रेपियर्स लेटर्स और the journal to Stella, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं इनके। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राइटर की बात करें तो है जोसेफ एडिसन, जिनका ड्यूरेशन 1627 से 1719 रहा है। ये भी जो है मेंबर थे किटकैट क्लब के, ये एसेइस्ट थे, पोएट, प्ले राइट, पॉलिटिशियन सब थे, ये, अ, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी थे। और इनको जो है फाउंडर बोला जाता है पीरियोडिकल का, ठीक है। इनका जो था बहुत फेमस the Spectator, जिसमें कि टोटल 555 एसेज थे, जिसमें से 274 एसेज एडिसन ने लिखे थे और 236 एसेज जो है स्टीले ने लिखे थे। अब हम इन प्ले, इनके प्लेस की बात कर ले तो वो लिबरेटो है, ठीक है, L I B R E T T O है, स्पेलिंग का आप देख लेना एक बारी। नेक्स्ट इनका वर्क है कैटो और ट्रेजिडी है ये, और the drummers ये कॉमेडी प्ले है जो कि 1716 में आई थी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ऑथर की बात करें तो वो है डैनियल डीफो, जिनका ड्यूरेशन 1660 से 1731 रहा है।
ये जो है जाने जाते हैं एडवेंचर के लिए, ठीक है। इनके जो नॉवल थे उसमें एडवेंचर देखने को मिलता है हमें। और इनका ओरिजिनल नाम की बात करें हम तो वह है डैनियल फो। इनके वर्क्स की बात करते हैं अब हम। Appeal to honour and justice, the family instructor, a journal of the plague year, Robinson Crusoe जो कि 1719 में आई थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है इनका। और इसी का सीक्वल आया था 1719 में ही, the further adventure of Robinson Crusoe. Other important writers हम देख लेते हैं तो सैमुअल रिचार्डसन है जिनका ड्यूरेशन 1689 से 1761 रहा है। इनका मोस्ट फेमस वर्क है पेमेला और वर्चू रिवार्डेड जो कि 1740 में आया था। फ्रेंड्स, इसको फर्स्ट इंग्लिश नॉवल कंसीडर किया जाता है पेमेला और वर्चू रिवार्डेड को। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राइटर है हमारे हेनरी फील्डिंग। नॉवल के लिए ये बहुत ही जाना माना नाम है, जिनका ड्यूरेशन 1707 से 54 रहा है। इनका फेमस वर्क है जोसेफ एंड्रयू 1742 में, ये भी नॉवल ही था। इनके और भी फेमस वर्क हैं जो हम आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट एज में। इस एज में हमें जोसेफ एंड्रयू ही देखने को मिलता है, टॉम जोन्स वगैरह हमें नेक्स्ट एज में देखने को मिलेगी। फ्रेंड्स, इसी एज में हमें जो है इन्वेंशन देखने को मिले थे लिटरेरी जेनर के नए नए, जिसमें से पीरियोडिकल एसे पहले ही हमने डिस्कस कर लिया। ये उस वक्त बहुत ज़्यादा फेमस हो रहे थे, लेकिन ये बहुत शॉर्ट टाइम के लिए थे, बहुत जल्दी ये आउट ऑफ फैशन हो गए थे। और नॉवल जो है उस वक्त शुरुआत हुई और ये सबसे ज़्यादा लंबे टिकने वाला लिटरेरी जॉनर था और ये बहुत ही पॉपुलर था, अब तक चलता आ रहा है। और नॉवल के फेमस होने के एक पीछे, पीछे का कारण ये भी था कि उस वक्त डिक्लाइन ऑफ ड्रामा देखने को मिला था हमें, क्योंकि लाइसेंसिंग एक्ट आ गया था thirteen sorry it's seventeen thirty seven में लाइसेंसिंग एक्ट आ गया था, तो ड्रामा का डिक्लाइन हो गया था और इसी की वजह से नॉवल जो है हमें देखने को मिलती हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने Augustan Age पूरी तरीके से कवर कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम एज ऑफ सेंसिबिलिटी करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। आपको नोट्स समझ आ रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.